नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि ओर्नोफ टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है ओर्नोफ टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और ओर्नोफ टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि ओर्नोफ टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में ओर्नोफ टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है ओर्नोफ टैबलेट के अंदर दो एंटिबायोटिक दवाओं का कॉंबिनेशन हो और्नोफ टाबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन और निडाजोल 500 mg और ओफ्लोकसासिन 200 mg होता है। और्नोफ टाबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टिरियल और पैरासितिक इंफेक्शन होने पर किया जाता है। और्नोफ टाबलेट का उप्योग मुख्य रूप से पेट में इंफेक्शन होने पर और डाइरिया यानी दस्त होने पर किया जाता है। और्नोफ टाबलेट पेट के इंफेक्शन को खत्म करके डाइरिया की समस्या को ठीक करती है। इसके अलावा डॉक्टर तवचा पर कोई घाव या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर, फैफरों में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर, पेशाब में इंफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर और कान न और नोफ टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि और नोफ टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में और नोफ टैबलेट की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में ओर्नोफ टैबलेट की वज़े से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, चक्कर आना, भूप कम लगना, बधजमी और सिरदर्ध हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की ओर्नोफ टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। आपको ओर्नोफ टैबलेट को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने ओर्नोफ टैबलेट को लेने की सलाह दी है। क्योंकि Ornove Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है अब हम discuss करेंगे कि Ornove Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Ornove Tablet को लेना recommended नहीं होता है अगर किसी व्यक्ति को liver या kidney की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि liver और kidney की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में Ornove Tablet की डोज घटानी पड़ सकती है प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Ornove Tablet का सेवन करना recommended नहीं है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Ornove Tablet को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Ornove Tablet से संबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं